Hello friends, welcome to our YouTube channel Students Life. जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, आज हम class 10 एक्सरसाइज 3E का क्वेश्चन नंबर 7 का सॉल्यूशन करेंगे। ये RS Agarwal किताब का वर्ड प्रॉब्लम क्वेश्चन है, linear equation in two variables का। तो क्वेश्चन है, if 45 is subtracted from twice the greater of two numbers। हम लोग दो नंबर अगर लेते हैं, कोई भी अगर हम लोग दो नंबर लेते हैं, मान के चले पहला नंबर 2 ले लिए, दूसरा नंबर 5 ले लिए, तो कोई भी दो नंबर लेंगे तो उसमें से एक नंबर बड़ा होगा और दूसरा नंबर छोटा होगा। तो मान लेते हैं कि जो बड़ा नंबर है वो x है और जो छोटा नंबर है वो y है। तो इस तरह से हम लोग सॉल्यूशन में लिखेंगे, let the greater number be x and a smaller number be y। हम लोग मान लेते हैं कि जो बड़ा नंबर है वो x है और जो छोटा नंबर है वो y है। अब क्वेश्चन में हम लोग यहाँ देखते हैं क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन में है, if 45 is subtracted from twice the greater of two numbers। अब इन दोनों में से ग्रेटर कौन है, तो x greater है, तो इसका ट्वाइस लिख रहा है तो इसको 2 से मल्टीप्लाई किया, ये दो गुना हो गया। अब सब्ट्रैक्ट करना है कितना, 45, ठीक है। तो यहां से हम 45 सब्ट्रैक्ट कर लिए तो इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा, तो ये जो छोटा नंबर है उसके बराबर हो जाएगा। तो कुछ इस टाइप से हो गया। अगर हम इसको लिखना चाहें तो इस तरह से भी इसको हम लिख सकते हैं और इसको हम इक्वेशन 1 मान लेते हैं। इस तरह से मेरा यहां तक का सॉल्यूशन हुआ। अब हम आगे देखते हैं, if 21 is subtracted from twice the smaller number, तो स्मॉलर नंबर का ट्वाइस करना है, तो स्मॉलर नंबर हम लोग क्या माने थे, y, इसका ट्वाइस करेंगे तो इसको हम 2 से मल्टीप्लाई कर दिए, यहाँ पे माइनस का साइन देंगे और इसमें कितना घटाना है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है 21, तो इसमें हम 21 लिखेंगे और ये किसके इक्वल होगा, तो x के इक्वल हो जाएगा। इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 2y minus x is equal to 21। इसको हम लोग इक्वेशन 2 मान लेते हैं। इसको हम कोई भी मेथड, जो आप लोगों ने तीन मेथड पढ़ा है, एक सब्स्टिट्यूशन मेथड, एलिमिनेशन मेथड और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, इन तीनों में से कोई भी मेथड का यूज करके हम इसको बना सकते हैं। पिछला क्वेश्चन हम सब्स्टिट्यूशन मेथड से बनाए थे, इस क्वेश्चन को हम लोग एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। तो एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करने के लिए या तो x को या तो y को हमको एलिमिनेट करना रहता है। यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि पहले x है बाद में y है, लेकिन इसमें पहले y कर दिया है, x को बाद में कर दिया है, तो इसको हम लोग सुधार लेते हैं। यहाँ x जो है वो माइनस में है तो इसको हम माइनस x लिखेंगे इस तरह से, और 2y plus में है तो प्लस 2y is equal to 21 हो गया। यानी इसके जगह पे अब हम लोग इसको इस तरह से लिख दिए हैं।
उसके बाद एलिमिनेट कर रहे हैं हम इसमें x, तो x को एलिमिनेट करने के लिए यहाँ पर भी जो है वो 2 होना चाहिए, तो 2 यहाँ पे है, यहाँ पर भी 2 लाने के लिए क्या करेंगे, इक्वेशन 2 को हम लोग 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दिए तो ये पूरा इक्वेशन 2 से मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ हो जाएगा -2x, यहाँ प्लस है, ये 2 2 जा 4y is equal to, इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 42, और इसको हम इस तरह से मिटका देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे इन दोनों को कैंसिल कर देते हैं, क्योंकि ये प्लस में है माइनस में, साइन चेंज नहीं होगा, ये प्लस माइनस माइनस हो गया, 4 में 1 हटाएंगे तो 3 हो गया, और is equal to इन दोनों को प्लस कर देते हैं, 5 और 2 7, 4 और 4 8, तो इस तरह से 3y is equal to 87 हो गया, तो y का वैल्यू 87/3 हो जाएगा। तो यहाँ से इसको अगर हम लोग कैंसिल करेंगे तो 3 2 जा 6, 3 9 जा 27, 29 हो गया। तो y का वैल्यू निकाल लिए। अब हम लोग x का वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, तो y का वैल्यू हम लोग इक्वेशन 1 में पुट कर लेते हैं। तो इक्वेशन 1 मेरा ये था 2x minus y, y के जगह पे हम लोग कितना लिखेंगे 29, तो 29 हो गया is equal to 45 हो गया। यहाँ पे 2x is equal to 45, ये माइनस 29 इक्वल टू का उधर जाके प्लस 29 हो जाएगा, तो 2x is equal to, तो इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो 9 5 14, तो 14 का यहाँ 4 हो गया, बच गया 1, 4 2 6 और 1 7। अब 2 जो है इसके नीचे आ जाएगा, तो x is equal to 74, नीचे 2 आ गया, इसको काट देते हैं, 2 3 जा 6, 1 7, 2 7 जा 14, तो इस तरह से x का वैल्यू निकल गया 27। अब हम लोग कह सकते हैं कि जो ग्रेटर नंबर है वो 37 है और जो स्मॉलर नंबर है वो 29 है। तो इस तरह से मेरा 7 का सॉल्यूशन हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के भी क्वेश्चन को बनाएंगे, तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।